Hey guys, good evening and welcome to Devbhoomi career point. तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे current affairs का एक महत्वपूर्ण टॉपिक है। अक्टूबर 2019 तक के सभी महत्वपूर्ण जो इंडेक्स हैं वो आपको एक ही वीडियो में मिलने वाले हैं। इन इंडेक्स में हम जानेंगे कि भारत का प्लेस क्या रहा, इसको कौन सी संस्था जारी करती है और फर्स्ट प्लेस पे कौन सी कंट्री रही। तो काफ़ी महत्वपूर्ण है। देखिए आजकल एग्जाम पैटर्न थोड़ा चेंज हुआ है, सूचकांक न पूछ के डायरेक्टली एग्जामिनर क्वेश्चन पेपर में डाल देते हैं कि फला सूचकांक में भारत की रैंक ये रही, इसको कौन सी संस्था जारी करती है। तो इस टाइप के क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। तो ये डाउट आपके क्लियर होंगे आप एक ही वीडियो में। काफ़ी महत्वपूर्ण टॉपिक है ये, जो अभी आपका एग्जाम होने वाला है थर्ड नवंबर को, सहायक वन संरक्षक एसीएफ का प्रारंभिक परीक्षा। और साथ ही जिन लोगों ने फॉर्म भरा है अभी उत्तराखंड हाईकोर्ट क्लर्क स्टेनो वाला, तो उनके लिए भी काफ़ी महत्वपूर्ण ये टॉपिक है। ठीक है, अन्य वरिष्ठ एग्जाम्स के लिए भी महत्वपूर्ण है। जिन लोगों का एसएससी, रेलवे या अन्य कोई भी एग्जाम है वहाँ पे इंडेक्स से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, तो देखेंगे इसमें महत्वपूर्ण इंडेक्स हैं, अच्छे से याद कर लें इनको दोस्तों, इनको रट दीजिए आप। तो पहला है इसमें देखिए ग्लोबल हैप्पीनेस इंडेक्स 2019। ठीक है, तो ग्लोबल हैप्पीनेस इंडेक्स 2019 इसमें जो भारत को रैंक मिला है दोस्तों 140वीं रैंक मिली है। टोटल 156 देशों को लिया गया था। इसमें पहला प्लेस मिला है फिनलैंड को। एंड ग्लोबल हैप्पीनेस इंडेक्स यानी कि विश्व प्रसन्नता सूचकांक, इसको रिलीज कौन करता है? United Nations Sustainable Development Solution Network. ठीक है, ध्यान रखिए कौन सी संस्था इसको रिलीज करती है, United Nations Sustainable Development Solution Network. तो विश्व प्रसन्नता सूचकांक देखिए पहले प्लेस पे फिनलैंड रहा है। फिनलैंड यानी कि फनलैंड। ठीक है, एक ऐसा देश जहाँ के हर नागरिक फन करते हैं, वहीं खुश रहेंगे तो वहाँ पे पहली रैंक मिलेगी मिलेगी। तो ऐसे कनेक्ट कर लीजिएगा आप एग्जाम में। इंडिया को वन फोर्टियथ रैंक मिली है 156 में से, जो कि ये इंगित करता है कि भारत के जो नागरिक हैं या लोग हैं वो ज़्यादा प्रसन्न नहीं हैं। अगला जो सूचकांक है, अगला इंडेक्स है World Travel Tourism Competitiveness Index 2019। ठीक है, यानी कि विश्व पर्यटन प्रतिस्पर्धा सूचकांक। जो पर्यटन प्रतिस्पर्धा सूचकांक है यानी कि किस देश में कितने टूरिस्ट जाते हैं, कौन सा देश पर्यटन के मामले में टॉप पे है। तो इसमें भारत को स्थान मिला चौंतीसवां टोटल 140 देशों में से, और पहले स्थान पर रहा स्पेन, यानी कि दुनिया का सबसे पसंदीदा घूमने के लिए देश है स्पेन। एंड इस इंडेक्स को रिलीज करता है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम। ठीक है, ध्यान रखेंगे वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम। लेकिन बात करूँ मैं देखिए 140 में से 34 रैंक इज़ नॉट बैड. ठीक है, भारत ने यहाँ पे काफ़ी अच्छा प्रदर्शन किया है। नेक्स्ट इंडेक्स है वर्ल्ड डिजिटल कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स। ठीक है, रैंकिंग 2019, तो यानी कि विश्व डिजिटल प्रतिस्पर्धा रैंकिंग। तो देखिए टोटल तिरसठ देशों को इसमें लिया गया था और भारत को इसमें प्लेस मिला चौवालीसवां, फोर्टी फोर्थ।
फर्स्ट प्लेस पे काबिज हुआ यूएसए। एंड वर्ल्ड डिजिटल प्रतिस्पर्धा रैंकिंग जो है दोस्तों, विश्व डिजिटल प्रतिस्पर्धा रैंकिंग, इसको रिलीज करने वाली संस्था है international institute for management development, ठीक है। इसको आईएमडी भी कहा जाता है, ध्यान रखेंगे अगर शॉर्ट में आएगा एग्जाम में तो आप बिल्कुल भी कंफ्यूज ना हो। IMD means international institute for management development, ठीक है। इसके बाद जो नेक्स्ट इंडेक्स है दोस्तों, ये है S D G gender equality index, जो कि टू ट्वेंटी नाइनटीन में पहली बार आयोजित किया गया। इससे पहले भी होता था जेंडर इक्वलिटी इंडेक्स होता था, लेकिन S D G gender equality index twenty nineteen first time हुआ और इसमें भारत को रैंक मिला है नाइन्टी फिफ्थ एंड फर्स्ट प्लेस पे है नो डाउट डेनमार्क, ठीक है। एक ऐसा देश, देखिए मार्क आ रहा है ना डेनमार्क, एक ऐसा देश जो पुरुष महिला में कोई भी मार्क नहीं लगाता, यानी कि पुरुष महिला में कोई भी भेदभाव नहीं करता, कोई भी मार्क नहीं लगाता। तो मार्क से आपको याद आ जाएगा एग्जाम में डेनमार्क। और ध्यान रखेंगे इसको रिलीज़ करने वाली जो संस्था है वो है इक्वल मेजर्स ट्वेंटी थर्टी, ठीक है। ये एक संगठन ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है, इक्वल मेजर्स ट्वेंटी थर्टी, ठीक है। तो जेंडर इक्वलिटी समझ रहे हैं ना आप, जेंडर इक्वलिटी का मतलब है, हिंदी में अगर मैं बोलूँ तो लिंग समानता सूचकांक, मतलब किसी देश में महिला और पुरुष के बीच में कितने भेदभाव हैं। ये भेदभाव काम के आधार पे भी हो सकते हैं और सैलरी के आधार पे भी हो सकते हैं, सामाजिक स्तर के आधार पे भी हो सकते हैं। जिस देश में जितना कम ये भेदभाव होगा वो देश टॉप में रहेगा, जहाँ पे ज़्यादा होगा वो देश बॉटम में आएगा। तो डेनमार्क में कहने का मतलब स्त्री और पुरुषों के अंतर्गत जो भेदभाव होता है वो बहुत ही कम है, यानी कि इक्वलिटी बहुत ज़्यादा है, समानता है, ठीक है। इसके बाद देखिए ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2019। तो ग्लोबल इनोवेशन का मतलब होता है नवाचार या कुछ नया करना, ठीक है। तो वैश्विक नवाचार सूचकांक इसको बोला जाता है। इसमें पहले प्लेस पे रहा स्विट्ज़रलैंड और भारत को इसमें रैंक मिला दोस्तों फिफ्टी सेकेंड, ठीक है, यानी कि बावनवीं रैंक है भारत की ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2019 में। इसको देखिए काफ़ी ज़्यादा, केवल मैं बात करूँ तो कोई इंडिविजुअल एक ऑर्गेनाइजेशन या कोई संस्था इसको रिलीज़ नहीं करती, इसलिए यहाँ पे मैंने नहीं दिया है। काफ़ी ज़्यादा संस्थाएँ हैं अलग-अलग जगह की जो मिलकर इस सूचकांक को रिलीज़ करती हैं, ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स को, ठीक है, तो इसलिए मैंने नहीं दिया ये। इसके बाद देखिए ग्लोबल पीस इंडेक्स 2019, यानी कि विश्व शांति सूचकांक। तो विश्व शांति सूचकांक 2019, इसमें देखिए भारत की जो रैंक है वो है 141, बहुत यहाँ पे मैं बोल सकता हूँ नॉट गुड, ठीक है, बिल्कुल अच्छी बात नहीं है, क्योंकि देखिए भारत की रैंक बताती है कि भारत में कहीं ना कहीं अभी भी शांति का जो लेवल है काफ़ी कम है। और ज़्यादातर देखिए जो हमारे देश में रहता है, खासकर अब आपको पता है, ज़्यादा इस पर चर्चा न करते हुए आगे बढ़ते हैं, ठीक है। और इसको जो रिलीज़ करता है दोस्तों, उस संस्था का नाम है ऑस्ट्रेलियन थिंक टैंक है, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया का थिंक टैंक है institute for economic and peace, ठीक है, institute for economic and peace. Iceland देखिए लगातार दूसरी बार पहली रैंक पे रहा ग्लोबल पीस इंडेक्स में, 2018 में भी आइसलैंड पहले प्लेस पे था और लास्ट प्लेस इसमें मिला है अफगानिस्तान को। क्यों मिला है ये भी मैं बताना नहीं चाहूँगा यहाँ पे, क्योंकि अफगानिस्तान में जो केसेस चल रहे हैं, टेररिज्म चल रहा है, सेम लाइक इंडिया भी उन्हीं चीज़ों से जूझ रहा है, तभी तो इंडिया को इतनी लेट रैंक मिली है यहाँ पे, ठीक है। तो आप याद रखना आपने पहले प्लेस में आइसलैंड है, लास्ट प्लेस में बॉटम में अफगानिस्तान है, एंड भारत का जो रैंक है इसमें ग्लोबल पीस इंडेक्स में एक सौ इकतालीसवां है। इसके बाद नेक्स्ट जो इंडेक्स है वो है वर्ल्ड कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स 2019, यानी कि विश्व प्रतिस्पर्धा सूचकांक 2019 में, ठीक है। और विश्व प्रतिस्पर्धा सूचकांक को यहाँ पे जारी कौन करता है? International institute for management development, यानी कि आईएमडी ही इसको रिलीज करता है, जो ऊपर बताया मैंने अभी आपको। इसमें भारत को रैंक मिली है फोर्टी थर्ड एंड फर्स्ट प्लेस पे रहा है सिंगापुर, ठीक है, वर्ल्ड कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स। इसके बाद देखिए world happiness index, I think ये हो गया है, फर्स्ट में ही मैंने आपको बता दिया था, भारत एक सौ चालीसवां, फिनलैंड पहले प्लेस पे है। नेक्स्ट इंडेक्स है देखिए दोस्तों डेमोक्रेसी इंडेक्स 2019, यानी कि लोकतंत्र सूचकांक, ठीक है। तो लोकतंत्र देखिए भारत एक लोकतांत्रिक देश है, डेमोक्रेसी है हमारे देश में, और डेमोक्रेसी इंडेक्स को रिलीज कौन करता है? इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट, ध्यान रखेंगे इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट नामक ऑर्गेनाइजेशन इसको रिलीज करता है, इस रिपोर्ट को, इस इंडेक्स को। इसमें भारत को प्लेस मिला है फोर्टी फर्स्ट, यानी कि इकतालीसवां मिला है, एंड पहले प्लेस पे रहा नॉर्वे, यानी कि नॉर्वे देश में जो डेमोक्रेसी है वो सबसे ज़्यादा मजबूत है, डेमोक्रेसी की जो विश्वसनीयता है वो अन्य देशों के मुकाबले कहीं ज़्यादा है। अगला जो सूचकांक है काफ़ी महत्वपूर्ण है, काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जाता है, प्रेस फ्रीडम इंडेक्स, यानी कि प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक, ठीक है, कि किसी देश में जो मीडिया है, प्रेस है, वो कितनी फ्री है या कितनी उसमें बाउंडेशन है, इस आधार पे ये रैंक जारी की जाती है। तो प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2019, इसमें जो भारत को प्लेस मिला है ये भी नॉट गुड, वन फोर्टी यानी कि एक सौ चालीसवां प्लेस मिला है भारत को, और फर्स्ट प्लेस पे रहा है नो डाउट नॉर्वे। तो नॉर्वे में जो प्रेस है दोस्तों वो सबसे ज़्यादा फ्री है, यानी कि कोई भी सरकार हो गई, कोई भी वहाँ पे इकोनॉमिक बॉडी हो गई, कोई भी वहाँ पे जैसे हमारे यहाँ बोलते हैं दबंग आदमी या बिजनेस पर्सन, मीडिया को कंट्रोल नहीं करता, मीडिया पूरी तरह से फ्री है नॉर्वे में। भारत में काफ़ी देखने को मिलता है, इसलिए काफ़ी नीचे रैंक आई है भारत की इसमें।
और सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट बनता है इसमें प्रेस फ्रीडम इंडेक्स को कौन रिलीज करता है, इसको रिलीज करने वाली संस्था है रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स, ठीक है, ये संस्था है रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स, बहुत महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट इंडेक्स है World Bank doing business report. तो World Bank doing business report 2019 इसको रिलीज करता है वर्ल्ड बैंक। इसमें भारत को जो प्लेस मिला है ये सेवेंटी सेवन्थ मिला है, ठीक है, सतहत्तरवां प्लेस। इसके बाद देखिए ग्लोबल इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इंडेक्स, जिसको हम बोलते हैं वैश्विक बौद्धिक संपदा सूचकांक। तो वैश्विक बौद्धिक संपदा सूचकांक 2019 में भारत की रैंक है छत्तीसवीं, पहले प्लेस पर है यूएसए। और इसको रिलीज कौन करता है? इसको रिलीज करता है global innovation policy centre of US chamber of commerce. Next देखिए global climate change performance index, ठीक है, तो यानी कि वैश्विक जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक। तो इसमें भारत का जो रैंक है काफ़ी इंप्रूवमेंट देखने को मिला है दोस्तों। भारत की रैंक है इलेवेंथ एंड पहले प्लेस पे रहा है इसमें स्वीडन। और इसको रिलीज जो करता है ये ऑर्गेनाइजेशन है जर्मन वॉच, ठीक है, जर्मन वॉच नामक संस्था इसको रिलीज करती है, global climate change performance index. अगला देखिए ग्लोबल टैलेंट कॉम्पिटिटिव इंडेक्स, ठीक है, तो कॉम्पिटिटिव टैलेंट कॉम्पिटिटिव इंडेक्स यानी कि आप समझ ही गए होंगे प्रतिभा सूचकांक, विश्व वैश्विक प्रतिभा वैश्विक प्रतिभा प्रतिस्पर्धा सूचकांक, ठीक है, तो इसको रिलीज करता है इंस्टीट्यूट बिजनेस स्कूल। और इसमें जो भारत को रैंक मिली दोस्तों इस बार अस्सीवीं रैंक है भारत की ग्लोबल टैलेंट कॉम्पिटिटिव इंडेक्स में, और पहले प्लेस में रहा स्विट्जरलैंड, ठीक है। नेक्स्ट देखिए ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण सूचकांक है, ग्लोबल करप्शन परसेप्शन इंडेक्स 2019, यानी कि वैश्विक भ्रष्टाचार सूचकांक जो होता है ना, तो यहाँ पे भारत की रैंक रही है अठहत्तरवीं, यानी कि दुनिया के टोटल देशों में से अगर बात की जाए भारत दुनिया का अठहत्तरवां सबसे भ्रष्ट देश है। और बात करेंगे पहले प्लेस में कौन सा देश रहा, तो यहाँ पे पहले में रहा डेनमार्क, यानी कि डेनमार्क दुनिया का सबसे कम भ्रष्ट देश है, ठीक है। पहली रैंकिंग का मतलब ये नहीं है कि डेनमार्क सबसे ज़्यादा भ्रष्ट है, कहने का मतलब डेनमार्क दुनिया का सबसे कम भ्रष्ट देश है, ठीक है, वहाँ पे बिल्कुल भी भ्रष्टाचार नहीं है। और ग्लोबल करप्शन परसेप्शन इंडेक्स यानी कि वैश्विक भ्रष्टाचार जो सूचकांक होता है, इसको रिलीज करने वाली संस्था है ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल। ये काफ़ी बार पूछा गया है प्रीवियस एग्जाम में, पीसीएस लेवल के एग्जाम में काफ़ी ज़्यादा पूछा जाता है। एक तो ये प्रेस फ्रीडम इंडेक्स कौन रिलीज करता है, दूसरा ये ग्लोबल करप्शन परसेप्शन इंडेक्स कौन रिलीज करता है, ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल, ठीक है, ध्यान रखेंगे। भारत की रैंक कितनी है, अठहत्तरवीं।
नेक्स्ट देखिए, अभी रिसेंट ही आई थी ये, हाल में ही लॉन्च हुई थी ग्लोबल हंगर इंडेक्स, ठीक है, वैश्विक भूख सूचकांक। देखिए दोस्तों, वैश्विक भूख सूचकांक 2019 में भारत की 102वीं रैंक रही है, जो कि कहीं ना कहीं बहुत ही चिंतनीय है और बुरा भी लगता है अपने देश के बारे में ऐसा बोलने में, क्योंकि भारत के जो पड़ोसी मुल्क हैं वो भारत से कहीं आगे हैं इस रैंकिंग में। पाकिस्तान हो गया, बांग्लादेश हो गया, चाइना हो गया, वहाँ पे जो भूखे लोगों की स्थिति है वो बहुत कम है। हमारे देश में इसका मतलब जो हंगर पीपल हैं वो बहुत ज़्यादा हैं, ठीक है। तो 102वीं रैंक है भारत की, ये बहुत ही निंदनीय रैंक है एक हिसाब से देखा जाए तो। काफ़ी लोग मेरे को बोलते हैं मैं वीडियोज़ में यहाँ पे आइडियोलॉजी की बात नहीं करता, फालतू की बातें करता हूँ, लेकिन सोचिए दोस्तों, ये भी एक सोचने वाला विषय है। अगला देखिए ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स 2018, ठीक है। अभी देखिए एचडीआई जो रैंक है दोस्तों वो 2019 रिलीज़ नहीं हुए, 2020 में यानी कि 2020 जनवरी के आसपास ये रिलीज़ होगी 2019 की रिपोर्ट। तो 19 में पूरी यहाँ पे चांसेस हैं एग्जाम में 2018 की रिपोर्ट के बारे में पूछा जाए तो एच डी I 2018 यहाँ पे भारत की रैंक थी 130वीं, पहले प्लेस पे था नॉर्वे, ठीक है। और एच डी I rank को कौन रिलीज़ करता है, तो ये करता है U N D P, United Nations Development Programme, ठीक है। इसके द्वारा रिलीज़ की जाती है मानव विकास सूचकांक रिपोर्ट, ध्यान रखेंगे, महत्वपूर्ण है, ये भी कई बार पूछा जाता है। इसके बाद आते हैं दोस्तों इस बार का जो करंट अफेयर है, स्वच्छता सर्वेक्षण 2019, इसकी भी रिपोर्ट आ गई थी, तो इनके बारे में भी एक संक्षिप्त रिवीजन कर लेते हैं यहाँ पे। तो 2019 का जो स्वच्छता सर्वेक्षण है, सबसे पहले तो कौन सा मंत्रालय इसको करवाता है, तो इसको करवाता है दोस्तों आवास एवं शहरी कार्य मंत्रालय, ठीक है, ध्यान रखेंगे आवास एवं शहरी कार्य मंत्रालय। वर्तमान में जो इसके मंत्री हैं आवास एवं शहरी कार्य मंत्रालय के, वो हैं हरदीप सिंह पुरी, ठीक है। तो स्वच्छता सर्वेक्षण में देखिए लगातार तीसरी बार सबसे स्वच्छ शहर का टाइटल जीता है इंदौर ने, मध्य प्रदेश में है इंदौर शहर, और लगातार नंबर तीसरी बार इंदौर को स्वच्छ शहर का अवार्ड दिया गया। इसके बाद आता है सबसे जो क्लीनेस्ट कैपिटल है भारत की, तो क्लीनेस्ट कैपिटल का जो अवार्ड जीता वो जीता भोपाल ने, ठीक है, और क्लीनेस्ट सिटी हो गया इंदौर। इसके बाद देखिए क्लीनेस्ट गंगा टाउन, ये मिला उत्तराखंड के गोचर को, ठीक है, ध्यान रखेंगे उत्तराखंड में एक प्लेस है गोचर, चमोली जनपद में, तो इसको मिला है स्वच्छ गंगा टाउन पुरस्कार। इसके बाद देखिए सबसे जो क्लीनेस्ट कैंटोनमेंट है, कैंटोनमेंट जानते हैं जो आर्मी का एरिया होता है, जैसे रानीखेत कैंटोनमेंट है, मसूरी वाला हो गया, चकराता कैंटोनमेंट एंड लैंसडाउन हो गया, तो ऐसे जहाँ पे आर्मी का क्षेत्र होता है उसको कैंटोनमेंट कहा जाता है। तो सबसे जो क्लीनेस्ट कैंटोनमेंट रहा वो ऑल इंडिया, ये रहा दिल्ली कैंट, ठीक है। तो ये चार महत्वपूर्ण यहाँ पे जो सर्वेक्षण की रिपोर्ट के आधार पे आए थे यहाँ पे शहर और कैंटोनमेंट गंगा टाउन, ये बताना आपके लिए ज़रूरी है, ठीक है। बात करें दस लाख से ऊपर ही शहर की, तो दस लाख से ऊपर की आबादी वाले शहरों में अहमदाबाद को पहला प्लेस मिला है, ठीक है। सात वर्गों में पुरस्कार दिए गए हैं स्वच्छ सर्वेक्षण 2019 में, सात वर्गों में दिए गए हैं। चार जो सबसे महत्वपूर्ण थे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से वो मैं आपको बता रहा हूँ यहाँ पे। सबसे cleanest city Indore, cleanest capital Bhopal, क्लीनेस्ट यहाँ पे Ganga town Gochal Chamoli and cleanest cantonment board Delhi cantt. Okay, तो दोस्तों ये था अक्टूबर 2019 तक जो महत्वपूर्ण इंडेक्स थे और साथ ही ये स्वच्छता सूचकांक थे हमने देखे। बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है दोस्तों ये। यहाँ से एक नंबर का दो नंबर के क्वेश्चन जरूर बनते हैं पीसीएस लेवल के एग्जाम में। और साथ ही जो अधीनस्थ सेवा चयन आयोग का आपका परीक्षा होनी है हाईकोर्ट क्लर्क और आसोलिपिक की, वहाँ पे भी current affairs का काफ़ी ज़्यादा वेटेज रहेगा। मैं अभी बोल रहा हूँ, current affairs जो फॉलो नहीं करेगा उसके निकलने के चांसेस थर्टी परसेंट कम हो जाएंगे उत्तराखंड हाईकोर्ट क्लर्क और आसुलिपिक में। ध्यान रखें इस बात का, ठीक है। मैं आपको जल्दी मिलता हूँ नेक्स्ट टॉपिक में, अपना ध्यान रखिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।